दोस्तों इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का पांच बड़े ही मज़ेदार सवाल। सोचने के लिए मिलेगा आपको पाँच सेकेंड। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे दोस्त सब्सक्राइब कर दीजिए। अच्छा जानकारी हमेशा इस चैनल के माध्यम से मिलती है और मिलेगी। सवाल नंबर एक, नारियल पानी पीने से क्या फ़ायदा मिलता है शरीर में? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे दोस्त, अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है शरीर में ताकत बनता है, कमजोरी दूर होती है नारियल पानी पीने से। जो लोग नारियल पानी का सेवन गर्मियों के मौसम में नहीं करते हैं उन्हीं लोगों को ताकत कम बनता है शरीर में, शरीर कमज़ोर हो जाता है, इसीलिए कमज़ोर लोगों को पीना चाहिए। सवाल नंबर दो, रहर का दाल किसको ज़्यादा खाना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे भाई मेरे दोस्त, कि अच्छा जानकारी हमेशा आप लोगों के पास में मिलती रहे। दोस्तों इसका सही आंसर है अस्थमा वाले रोगियों को रहर का दाल खाना चाहिए क्योंकि वो गर्म होता है और अस्थमा वाले रोगियों को कभी भी गर्म सामान खिलाने से अस्थमा की बीमारी नहीं होती है। नहीं तो अस्थमा वाले को अगर आप देते हैं उड़द का दाल तो अस्थमा उपट जाता है। सवाल नंबर तीन, बवासीर की बीमारी क्यों होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे भाई मेरे दोस्त की अच्छा जानकारी आपके पास में मिलती रहे हमेशा। दोस्तों इसका सही आंसर है ज़्यादा आदि यानी ज़्यादा अदरक, ज़्यादा लहसुन खाने से बवासीर की बीमारी हो जाती है। आप लोग दो चार दिन जरूर खा करके देखें, आपकी बवासीर अगर है तो तुरंत जोर लगा देगा और तुरंत हो जाएगा। दोस्तों सवाल नंबर चार, सुबह गर्म पानी पीने से क्या फ़ायदा मिलती है शरीर में? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है पेट नहीं निकलता है, सर्दी जुकाम नहीं होती है, इसीलिए गर्म पानी सुबह के समय में ज़रूर पीना चाहिए। जिन लोगों को मोटापा ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है उनको भी पीना चाहिए गर्म पानी, सुसुम पानी, सर्दी जुकाम भी नहीं होती है। सवाल नंबर पाँच, गर्म खाना खाने से क्या नुकसान होता है शरीर में? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि अच्छा जानकारी हमेशा आपके पास में मिलती रहे। दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है लीवर आंतें खराब हो जाती है और आंखों की रोशनी भी चली जाती है, इसीलिए गर्म खाना आप लोग से रिक्वेस्ट है कि ना खाएं, सुसुम खाना खाइएगा। Thank you दोस्तों, बने रहें, मस्त रहें, खुशहाल रहें जहाँ भी।